नमस्कार, पंजाब केसरी देख रहे हैं आप और आपको एक बड़ी खबर से रूबरू करवा रहे हैं कि कैथल सिविल लाइन थाने से एक आरोपी जो है पुलिस की कस्टडी से गिरफ्तार किया हुआ जो फरार हो चुका है। बता दें कि बड़ी खबर कैथल सिविल लाइन थाने से जो आरोपी गिरफ्तार हो चुका है। जी हां, बता दें कि फर्जी आरसी बनाने के मामले में आरोपी को गिरफ्तार किया गया था और कुवारतन के कश्मीर सिंह जो पचासी वर्षीय बुजुर्ग था, बुजुर्ग थे, उनकी जो शिकायत दी गई थी उसके आधार पर जो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था। पूरा मामला जो है ठंडे बस्ते में चल रहा था, परंतु जो शिकायत करता है कश्मीर सिंह वो गृह मंत्री अनिल विज के दरबार अंबाला में गए थे, जहां पर गृह मंत्री ने जो है एसएचओ को तुरंत प्रभाव से कार्रवाई न करने को लेकर लाइन हाजिर करने के आदेश दिए थे। इसके साथ ही दोबारा से मामले को गंभीरता से लिया जा रहा था, जिसकी एवज में जो है आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था। वहीं आज कुवारतन निवासी जो है भूपेंद्र सिंह उर्फ पिंदा को जो गिरफ्तार करके लाया गया था और बताया जा रहा है कि दोपहर को जो आरोपी है पुलिस की कस्टडी से फरार हो चुका है। फिलहाल सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं सिविल लाइन थाने की, जहां पर बता दें कि आरोपी जो है पुलिस की कस्टडी से फरार हो चुका है। पूरा मामला बता दें कि फर्जी आरसी बनाने को लेकर है, जहां पर गाड़ी की एक फर्जी आरसी बनाई गई थी। कुवारतन निवासी जो कश्मीर सिंह है उनको गाड़ी बेची गई थी और आरसी में फर्जीवाड़ा पाया गया था। उसकी शिकायत के आधार पर कैथल सिविल लाइन थाने में जो है विभिन्न धाराओं के तहत जो आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था, परंतु मामला पे कार्रवाई न होने को लेकर जो है पचासी वर्षीय बुजुर्ग जो है गृह मंत्री अनिल विज के दरबार में गया था, जहां पर जो है पुलिसकर्मियों पर भी इसकी गाज गिरी थी और सिविल लाइन थाने के तत्कालीन एसएचओ को जो है अनिल विज ने तत्काल प्रभाव से जो उनको लाइन हाजिर करने के आदेश दिए थे, उसी संबंध में अब कार्रवाई करते हुए पुलिस ने जो है आरोपियों को गिरफ्तार किया था। जिस बीच एक आरोपी जो है भूपेंद्र सिंह निवासी कुवारतन गांव का रहने वाला था, जिसको गिरफ्तार करके लाया गया था और पुलिस की जो है कस्टडी से आरोपी फरार हो चुका है। वहीं पुलिस की तरफ से अभी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी जा रही। बताया जा रहा है कि जल्दी आरोपी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, परंतु बड़ा सवाल खड़ा होता है कि आखिर कैसे एक आरोपी जो है पुलिस की जो है कार्यशैली पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि किस तरह से एक आरोपी पुलिस की कस्टडी से फरार हो जाता है, चकमा देकर फरार हो जाता है। कहीं ना कहीं बड़े सवाल पुलिस की कार्यशैली पर उठ रहे हैं और बड़ी खबर से आपको रूबरू करवा रहे हैं। कैथल सिविल लाइन थाने का ये मामला है। यहाँ पर आरोपियों के खिलाफ धोखाधड़ी सहित गंभीर धाराओं के तहत जो है मामला दर्ज हुआ था। गाड़ी की फर्जी आरसी बनाने को लेकर कई कर्मचारी भी इसकी लपेट में आए हुए थे। फिलहाल उनको नोटिस भी जारी किया गया था, परंतु अब की अपडेट आपको दे रहे हैं कि आरोपी जो है पुलिस की कस्टडी से फरार हो चुका है। हालांकि एसएचओ का कहना है, उन्होंने अभी अभी कार्यभार संभाला है कि जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, परंतु बड़ी खबर यह है कि किस तरह से आरोपी जो है पुलिस की कस्टडी से फरार हो गया, यानी पुलिस की कार्यशैली पर कहीं ना कहीं सवाल खड़े हुए हैं। कैथल से पंजाब केसरी के लिए जयपाल रसूलपुर।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।